Hello guys, इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं apple के इस studio display को, जो कि 27 इंच की रेटिना डिस्प्ले है 5K quality की। और ये जो डिस्प्ले है सच में काफ़ी एक्सपेंसिव है और इस वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। और वैसे तो मेरे पास में apple के लगभग सारे ही प्रोडक्ट्स हैं और इस डिस्प्ले को परचेस करने के पीछे भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है जो कि मैं आगे आपको सुनाने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, इसी के साथ में कुछ एसेसरीज भी हमें खरीदने की ज़रूरत पड़ी है जो कि यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या-क्या मैंने परचेस किया है। apple के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी जो पैकेजिंग है देख करके सच में लगता है कि यार ये काफ़ी प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं और जो पैसा हमने पे किया है वो वैल्यू ये जो है प्रोडक्ट्स से डिजर्व करते हैं। जब आप इसको अनबॉक्स करते हो तो सच में प्रीमियम प्रोडक्ट्स वाली फील आती है जो कि हम यहाँ पर फील कर पा रहे हैं। बैक के साइड में कुछ ऐसा होगा जैसे यहाँ पर दिखा रखा है और लगभग सेम साइज का ही अंदर डिस्प्ले होने वाला, मार्जिन जितना apple ने ले रखा दोनों तरफ इतना ही लगभग मार्जिन होगा। वैसे इस डिस्प्ले का मैंने कलर क्या चूज़ किया था, कलर चूज़ करने का ऑप्शन था <laughs> मुझे पता भी नहीं है क्या आ गया, हमें लगता है एक ही सिंगल कलर आता है। तो चलिए अब इसको हम अनबॉक्स करते हैं और इनकी अनबॉक्सिंग भी काफ़ी अलग तरीके की होती है, काफ़ी इको फ्रेंडली होती है। भाई साहब पैकेजिंग देखो कैसा कर रखा, बिल्कुल सेम टू सेम, मतलब पता ही नहीं चला डिस्प्ले है कहाँ पे। भाई देख रहे चोर भी हैरान हो जाएगा कि गत्ता लेके आया हूँ मैं क्या। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें ये करना होगा क्या, या निकल आएगा शायद। भाई साहब चलिए ये प्रोडक्ट हम बाहर निकाल लेते हैं। सच में लगता है कुछ खरीदा है हमने, फील आती मतलब पैसे दे के आए हो। देखो कहीं टेप कुछ भी नहीं यूज किया, सब पेपर है और पेपर से ऐसा पैक कर दिया कि छूटेगा नहीं करने के लिए। वाह, पावर एडाप्टर। तो भाई ये जो है इतना एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है, इसको मैंने वेबसाइट से जब ऑर्डर किया तो मेरे साथ में एक लोल हो गया। मामला ये हुआ कि ये जो ऑर्डर मैंने प्लेस किया था करीब 11 बजे था मॉर्निंग में, और करीब 3-4 घंटे के बाद में मैसेज आया कि ये जो है डिस्पैच हो चुका है। तो मैंने apple की वेबसाइट पे ट्रैक किया तो वहाँ पर ब्लू डार्ट से ये जो है प्रोडक्ट शिप किया गया था, बोला गया कि कोरियर हैंड ओवर कर दिया गया कोरियर बॉय को। और रात को 9 बजे मुझे मैसेज आता है कि आपका जो ट्रैकिंग नंबर है वो इनवैलिड है। तो भाई apple टीम को मैंने कांटेक्ट किया, उन्होंने ब्लू डार्ट की टीम का जो है ईमेल आईडी दिया, उनको मैंने ईमेल लिखा, फिर जा कर के मेरी प्रॉब्लम रिजॉल्व हुई और इसको शिप किया। तो मुझे एक दिन का डिले हो गया जो कि नेक्स्ट डे डिलीवरी होना चाहिए था। तो चलिए कोई नहीं, आगे से डिस्प्ले को दिखाते हैं। टन टन बाहरो एक <laughs> भाई साहब क्या हो रहा है <laughs> अभी कुछ और बाकी है भाई, कितनी लेयर्स हैं यार, क्या ब्यूटी है।
वाह, और ये जो डिस्प्ले है ये इसके अंदर खुद इंटरनल एक प्रोसेसर है, तो आप समझ सकते हो कि मतलब ये छोटा एक कंप्यूटर ही है, तभी इतना एक्सपेंसिव होता है। और इसके अंदर इनबिल्ड स्पीकर हैं जो कि फाइव या सिक्स स्पीकर हैं, यानी कि डोल्बी साउंड का आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है। पीछे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर USB C type port मिल जाते हैं चार। पीछे की तरफ काफ़ी प्रीमियम फील आता है। आप देखोगे कि Apple का जो लोगो है वो भी, और मेरा जो देखो मैकबुक प्रो है लगभग सेम ही कलर है ना। हाँ, मेरे पास में दो मैकबुक हैं, एक तो वो पीछे देखोगे कि स्पेस ग्रे रखा हुआ है। तो यहाँ पर ये जो डिस्प्ले है इसको मैंने परचेज़ किया है अपने इस लैपटॉप से कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि हमारा अभी रिसेंटली एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसके अंदर मुझे ग्राफिक्स पे काफ़ी काम करना पड़ता है और एक साथ में दो दो तीन तीन टाइमलाइन पे हमें काम करना पड़ता है, जिसमें क्या होता था कि जो लैपटॉप की डिस्प्ले होती है वो थोड़ा सा छोटी होती है और इस पर आप समझ सकते हो कि कितना क्लियर चीज़ें सारी चीज़ें विजिबल होंगी और एक साथ में हम मल्टीपल जो है टैब इसमें ओपन कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने इसको परचेस किया है और मैं कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। इस डिस्प्ले को आप अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हो, अपने मैकबुक प्रो से कनेक्ट कर सकते हो, या फिर आईमैक जो Apple का आता है उससे भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो चलिए अब इस डिस्प्ले को हम साइड में रखते हैं। इस बॉक्स के अंदर और क्या चीज़ें बची हुई हैं वो हम देखते हैं। इसके अंदर कुछ और है बॉक्स के अलावा, मुझे तो नहीं लगता कुछ है। ओह, इसमें है, ये है मिस्ट्री बॉक्स। ओके, तो ये केबल मिली है। वाह, मतलब ब्रेडेड केबल है, मतलब क्लॉथ की है देखो। तो ये जो है केबल मिलती है जिससे कि हम अपने मैकबुक प्रो से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अभी कनेक्ट करेंगे। इसके अंदर और क्या है, तो और यहाँ पर कुछ पेपर वर्क मिल जाते हैं। तो studio display कैसे कनेक्ट करना है, चलिए। इसके अलावा स्टिकर, वाह, Apple के स्टिकर भी यहाँ पर दिए गए हैं। और ये क्या है, एनर्जी सेविंग, कितना एनर्जी खर्चा करेगा, वाह, ई कैटेगरी के अंदर आएगा। मैकबुक के लिए यहाँ पर ये स्टैंड मैंने परचेज किया है जो कि अमेज़न से ख़रीदा है। इस तरीके से इस पर हम स्टैंड कर सकते हैं। कंप्यूटर को ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे डिस्प्ले आप कनेक्ट करोगे तो सारी चीज़ें ऑटोमेटिक यहाँ से डिस्प्ले में स्विच हो जाएंगी। इस डिस्प्ले में जब ऐसे हमारा सिस्टम कनेक्ट हो जाएगा तो हमें ज़रूरत पड़ती है एक कीबोर्ड की। माउस तो मेरे पास में पहले ही है, तो कीबोर्ड इसको भी हम ओपन कर देते हैं। ये भी मुझे पड़ा है करीब तेरह हज़ार रुपये का। तो ये जो मैजिक कीबोर्ड है इस पर टच आईडी भी है, यहाँ पर आप देखोगे तो इस तरीके का कीबोर्ड कुछ आता है, बटरफ्लाई कीबोर्ड। बाकी इसमें केबल मिल जाती है इसको चार्ज करने के लिए, ठीक है। और इसमें क्या है, देखो मेंशन है, इनको भी हम साइड रखते हैं, कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। बाकी तो पता ही है ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा। अब इसको सेटअप करते हैं, पहले तो आपको वो दिखाते हैं पूरा सेटअप। इसमें हमने केबल को कनेक्ट किया और वो कनेक्ट कर गया, अलाउ करना है। वाह भाई साहब, धीरे धीरे ब्राइट हो रही है क्या? <laughs> तो ये जो डिस्प्ले है, जैसे कि 5K quality का आप देखोगे कि डिस्प्ले है और कलर की जो क्वालिटी है आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिलेगी। और इसमें फ्रंट में आप सभी को एक कैमरा भी मिल जाता है, जिससे कि वीडियो कॉल अगर आपको करना है, कोई जूम मीटिंग अगर आपको ज्वाइन करना है, तो वो चीज़ें आप इससे कर सकते हो। पर मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कॉन्टेंट कैसा कुछ। सच में यार कलर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है यार, 5K quality में बिग साइज की डिस्प्ले है। और यहाँ पर अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसमें दो टैब अपनी मैं ओपन करूँगा, जिससे सपोज हमें कोई दो टास्क करने हैं, तो जैसे हमने एक हाफ टास्क यहाँ पे ओपन कर लिया, ऐसे हम इसको कुछ सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम दो तीन टास्क में एक साथ में काम कर सकते हैं, मतलब मिनिमाइज करके बार-बार भागने की हमें ज़रूरत नहीं होगी। तो ये मेरे लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि अभी क्या है कि हमारा जो प्रोजेक्ट है, जो कि ऑफ कोर्स आप सभी के लिए ही आने वाला है कुछ दिनों में, तो उसमें क्या होता है कि दो सॉफ्टवेयर में हमें एक साथ काम करने की ज़रूरत पड़ती है। ये जो डिस्प्ले है, इसकी जो कलर क्वालिटी वगैरह है वो काफ़ी अच्छी है। ऑफकोर्स फाइव के क्वालिटी की डिस्प्ले है और रेटिना डिस्प्ले है, तो मतलब आप समझ सकते हो कि क्वालिटी तो अच्छी ही होनी ही थी। और ये जो डिस्प्ले है दो साइजेस में आती है, जो कि एक तो करीब सिक्स के क्वालिटी की जो डिस्प्ले है वो चार लाख रुपए की समथिंग आती है। और ये जो डिस्प्ले है ये बजट फ्रेंडली, बजट मतलब जो Apple की जो डिवाइसें हैं जो लोग यूज़ करते हैं उन्हें पता है कि भाई जो पैसा हम देते हैं वर्थ it होता है। यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट्स हमें मिलते हैं वो टॉप ऑफ लाइन होते हैं, जो भी अदर प्रोडक्ट्स मार्केट्स में अवेलेबल होते हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे कि इसके अंदर मैं जो इस ऑडियो की बात कर रहा था, तो कुछ इस तरीके से सराउंड ऑडियो आपको मिलने वाली है। बिग साइड यहाँ, यहाँ से आप देखोगे कि साउंड की ऑडियो मिलेगी। और इस तरीके से जैसे कार वगैरह में आप देखते हो उसी तरीके से कुछ इस तरीके से इसमें जो स्पीकर हैं वो प्लेस किए गए हैं। यहाँ पर आप देखोगे कि ऊपर की तरफ स्पीकर के जो ऑप्शन है यहाँ पर दिए गए हैं, ये जो है स्पीकर ऊपर लगे हुए हैं, नीचे की तरफ सेम उसी तरीके से स्पीकर यहाँ पर प्लेस किए गए हैं। सराउंड आप सभी को ऑडियो एक्सपीरियंस मिल जाता है। और इसी के साथ में ये देखोगे नीचे की तरफ जो मैंने बता रखा था, यहाँ पर इस तरीके से स्पीकर प्लेस किए गए हैं। बाकी इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो भी मैं आपको टेस्ट करा देता हूँ कैसी है। तो ये एक सॉन्ग मैं मतलब ज़्यादा देर तो नहीं प्ले कर सकता हूँ, लेकिन हाँ अंदाज़ा आपको लग जाएगा। मैं कोशिश करता हूँ क्योंकि
I never really know what's going on.
Premium quality sound है, मतलब इसकी जो ऑडियो है भाई साहब वीडियो से ज़्यादा मुझे ऑडियो में मज़ा आ गया सच में। इसमें अब मुझे लगता है मेरा मूवी का जो बजट है वो <laughs> बच जाएगा। कभी मूवी देखने की ज़रूरत हो तो हम इस पर देख सकते हैं सच में। मतलब फील वैसे दे रहा कि आप सिनेमा में बैठे हो। और वाकई में studio display है तो studio क्वालिटी के जो वर्क होते हैं इन सारी डिस्प्ले पे होते हैं, जहाँ पर कलर की जो एक्यूरेसी है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। कई बार क्या होता है कि हम जब वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, रिकॉर्ड करने के बाद में हम उसका आउटपुट निकालते हैं, तो अगर आप कई सारी अदर अदर कंपनियों के प्लेटफॉर्म पे वर्क करते हो, डिस्प्ले किसी दूसरे कंपनी की है, सिस्टम आपका किसी दूसरे कंपनी का, तो होता ही है कि उसका जो है कलर क्वालिटी में थोड़ा सा माइनर से इशू आ जाते हैं, जो कि Apple आप सभी को सेम वैसे ही फील देता है कि जैसा कलर क्वालिटी आपको दिख रहा है एंड यूज़र को भी वैसा ही प्रोडक्ट दिखने वाला है। आप जिस तरीके से यहाँ पर उसको डिज़ाइन करोगे, एडिटिंग करोगे, वो आप अच्छे तरीके से कलर एक्यूरेसी को ला सकते हो। ये एक थंडरबोल्ट पोर्ट मिल जाता है जो इसको कनेक्ट करने के लिए, थ्री यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं जो कि आप अदर डिवाइसेस को कोई कनेक्ट कर सकते हो। ये मैक से भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप देखोगे कि मैक अगर आपने परचेज कर रखा है studio, अदरवाइज जैसे कि मैंने यूज़ कर रखा है, तो इसमें मेरा बेनिफिट ये मिल जाता है कि ये जो पीसी है, मैं ट्रेवल कहीं करता हूँ, इंडिया में हूँ, इंडिया के बाहर कहीं पे भी हूँ, तो वो मैं कैरी कर पाता हूँ। और ये जो प्रोजेक्ट है कोई भी अधूरा होता है तो शाम को हम घर लेके चले जाते हैं सिस्टम को, अपना इस पर काम कर लिए और यहाँ पे आए सुबह बड़ी डिस्प्ले में प्लग किया और इस पर काम कर सकते हैं। काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है। अब यहाँ पर ये जो डिस्प्ले है, हमारे डिस्प्ले में आप देखोगे कुछ इस तरीके का माउंट पीछे यूज़ किया गया है, यहाँ पर लगा हुआ है जैसे कि। और यहाँ पर इसके अलावा भी अटैचमेंट के ऑप्शन आते हैं, जैसे कि टिल एंड हाइट एडजस्टमेंट वाला जो स्टैंड है, ये करीब बीस हज़ार रुपये इसका जो अमाउंट है वो ज़्यादा होता है। और वर्टिकल अगर आपको यूज़ करना है तो इस तरीके से स्टैंड आपको मिल जाता है। तो ये कीबोर्ड वगैरह है, बाकी हमारा तो कीबोर्ड आप जानते हो, मैंने छोटा सा मंगवाया है क्योंकि मुझे ज़्यादा न्यूमेरिक कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो ये जो है, है इस तरीके का सेटअप हमारा। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारा जो यूट्यूब का सेटअप है उसमें नई जान आ चुकी है इस प्रोडक्ट के ज़रिए। आपको ये जो प्रोडक्ट है कैसा लगा और इसकी जो प्राइजिंग है, मुझे करीब चार हज़ार का एच डी एफ सी बैंक का जो क्रेडिट कार्ड का ऑफर है उससे डिस्काउंट मिल गया था, तो करीब one lakh fifty three thousand rupees हमें इसका पेमेंट करना पड़ा है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना कि ये जो पैसा आ, हम Apple को दे रहे हैं क्या वर्थ इट है। आपकी जो भी ओपिनियन है मुझे कमेंट पे लिख करके बताइएगा। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। हम और भी वीडियोज़ इसी तरीके से आपको देने वाले हैं। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।